नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन टेक्नोलॉजी ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है। आज आपको इस वीडियो में बताया जाएगा RMGB या GRGB दोनों बैंकों का software जो है वो चेंज हो चुका है। यदि आपके software में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, कुछ error आ रहे हैं, उन सभी error के बारे में बताया जाएगा। Error का समाधान जो है सिर्फ एक trick के रूप में बता दिया जाएगा। इसका पूरा solution करना है तो मेरे चैनल पे और दूसरे जो वीडियो हैं वो देखने पड़ेंगे। पुराने हो, पुराने वीडियो हों या नए हों, कौन से भी हों, उसके हिसाब से आपको देख करके और नया जो software है उसके अंदर मर्ज करना पड़ेगा और उसके बाद वो चलेगा। एक तो ये आ रहा है मैसेज Access is denied, इसका मतलब है प्रवेश निषेध है, यानी आप लॉगिन नहीं कर सकते हो। ये मैसेज आ गया तो ये लॉगिन आप अपनी आईडी को नहीं कर सकते हो। Access is denied, यानी ये जो ये नीचे लिखा गया ना, कुछ लोगों के क्या ऊपर वाली लाइन आ रही है, सिर्फ ऊपर वाली लाइन, उसका solution है error error आगे तीन बार आ रहा है। यदि तीन बार आ रहा है तो उसका कोई solution नहीं है, और दो बार आ रहा है तो उसका solution हो जाएगा। ठीक है, वो मैं आपको दिखा दूंगा आगे। तो ये इस प्रकार से बहुत सारे लोगों के Access is denied आ रहा है, तो इसका solution नहीं है अभी तक, क्योंकि प्रवेश निषेध है। एडमिन के द्वारा आपकी आईडी को रोका गया है। आपको अपनी कंपनी से संपर्क करना पड़ेगा, अपने हेड ऑफिस बैंक से संपर्क करना पड़ेगा या ब्रांच से संपर्क करो, जिससे भी आपका संपर्क हो के आपके आईडी का solution होता हो उससे आपको संपर्क करना पड़ेगा और उनको बोलना पड़ेगा ये मेरी यूज़र आईडी है और इसके अंदर ये Access is denied का ऑप्शन आता है। आप चाहो तो इसका गूगल ट्रांसलेट करके देख लेना, इसका अर्थ होता है प्रवेश निषेध है, आप लॉगिन नहीं कर सकते हो। और ये जो समस्या है वो कोई software की समस्या नहीं है, आपकी आईडी की समस्या है। इस प्रॉब्लम के अलावा कोई भी प्रॉब्लम आपके सिस्टम में आ रही हो, कोई भी ए टू जेड, उन सभी का solution मेरे पास है और मेरे चैनल पे उसके वीडियो भी पड़े हुए हैं, आप उनको देख सकते हो। और मुझसे आप करवाना चाहो तो Teamviewer आपको download करना पड़ेगा। Teamviewer का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको download करना है और वो मेरे को whatsapp करना है। और आपकी जो भी प्रॉब्लम हो इस प्रकार से स्क्रीनशॉट भेजना है पहले मेरे को कि ये मेरी प्रॉब्लम है, आपको बता दिया जाएगा क्या करना है क्या नहीं करना है। फिर आगे चलते हैं दो नंबर error की ओर। तो ये आ रहा है please enable the device identification service, इसका solution हो जाता है। इसका Error का आने का मतलब है कि आपका software प्रॉब्लम कर रहा है, आपका software जो है वो सही नहीं है, इसलिए आपको software सही इंस्टॉलेशन करवाना पड़ेगा। software जो है वो डिज़ाइन कर दिया गया है नया, ऑटोमेटिकली सारा सब कुछ रनअप हो जाता है और वो आप install करवाना चाहते हो तो करवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> कुछ लोगों का यहाँ पे आके अटक जाता है, आईडी लॉगिन हो जाती है लेकिन यहाँ पे आगे आगे कोई भी एसएमएस नहीं देता, बिल्कुल ऐसे ही पड़ा रहता है स्क्रीन के ऊपर। तो वो दिक्कत भी software की है। आपकी विंडो के अंदर कोई ना कोई आ, जो इंटरनेट एक्सप्लोर है उसके अंदर कोई ना कोई इश्यू है या आपके software में इश्यू है या कुछ भी हो सकता है, इसका कोई एक फिक्स समाधान नहीं है। तो वो सारा का सारा software हमें चेक करना पड़ता है, उसके बाद इसका solution हो जाएगा और आप आराम से अपनी आईडी को लॉगिन कर पाओगे। कुछ लोगों के ये आ रहा है can not the reach can not reach this page, तो इसका मतलब है आपका जो software है वो इंटरनेट एक्सप्लोरर की जो सेटिंग है वो सही नहीं है, उसको सही करना पड़ेगा और उसके बाद वो आईडी आराम से आप लॉगिन कर पाओगे। फिर आता है यूज़र इज लॉक्ड, तो इसका मतलब है आपकी आईडी जो है वो लॉक हो चुकी है, आपकी जो आईडी है उसको खुलवाना पड़ेगा, खोलने के बाद ही आप उसको लॉगिन कर पाओगे। इसका भी मेरे पास कोई solution नहीं है, ये आपको सिर्फ अपनी एडमिन से संपर्क करना पड़ेगा या अपनी जो भी कंपनी है उससे संपर्क करना पड़ेगा। उसको ईमेल कीजिए कि ये मेरी यूज़र आईडी है, इसमें ये error आ रहा है, error का फ़ोटो भी आपको साथ में अटैच करना है और उसका solution जो है वहाँ से हो जाएगा। वो जैसे रिप्लाई करते हैं कि आपकी आईडी बिल्कुल क्लियर क्लियर हो चुकी है, बिल्कुल डन हो चुकी है, तो आप अपनी आईडी को लॉगिन कर सकते हो। और जो भी error मैं अन्य बता रहा हूँ उनमें से कोई error आता है तो आप मुझे whatsapp कर सकते हो। कुछ लोगों के ये मैसेज आ रहा है, मैंने पहले बताया था ना error error, यदि दो बार लास्ट में error error लिखा हुआ आ रहा है तो इसका solution हो जाएगा, और यदि तीन बार आ रहा है तो उसका कोई solution नहीं है, ये भी ध्यान रखना। दो बार Error error लास्ट में आ रहा है, यानी error एक तो स्टार्टिंग में आएगा, इसकी छोड़ दो आप, लास्ट में जो error आ रहा है ना दो बार, यदि ये दो बार से ज़्यादा तीन बार आ रहा है ना, तब उसका कोई solution नहीं है। कुछ MAX_RETRIES count reach the port scanning, यदि ये मैसेज आ रहा है तो ये आपके software की प्रॉब्लम है, आपका software सही नहीं है, आपको software इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा। ये जो मैसेज आ रहा है please make sure that RD service basis driver for fingerprint device is installed and running on your system, ये मैसेज यदि आपके सिस्टम में आ रहा है तो आपका software सही नहीं है, आपकी RD से संबंधित प्रॉब्लम है, RD software दोबारा इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा। प्लीज़ इनेबल द डिवाइस, ये मैंने आपको बता भी दिया होगा, ये इसका मतलब है कि आपका software सही नहीं है, उसको इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा, इसका solution हो जाएगा, आपको कहीं दूसरी जगह भटकने की आवश्यकता नहीं है। Invalid user ID and password, ये जो समस्या बनी हुई है ये आपके खुद के कारण बनी हुई है, क्योंकि कुछ समस्या का आ, कुछ समस्याएं बनी हुई है एडमिन से, कुछ समस्या बनी हुई है software से, और खुद आप अपने लेवल के ऊपर ही समस्या क्रिएट कर रखी है। इसका solution आपके खुद के पास ही है, कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं है। आपको खुद को ही क्या करना है, अपनी यूजर आईडी password को सही लगाना है। और यदि आप ये कहते हो कि बहुत सारे बहुत सारे क्या लगभग ये लोग मेरे को बोलते हैं, सर मैं तो आईडी password बिल्कुल सही लगा रहा हूँ, तो आपको क्या करना है, कोई भी अलग से एक एम एस ऑफिस का या कोई भी पेज खोलना है और उसके अंदर कीबोर्ड से टाइप करके देखना है कि आप जो चीज़ टाइप कर रहे हो वही टाइप हो रही है या नहीं हो रही है। या फिर password जैसे टाइप करते हो लास्ट में एक आंख बन के आती है, उसके ऊपर क्लिक करोगे तो उसके अंदर शो हो जाएगा आप क्या टाइप कर रहे हो। बहुत बार क्या होता है कि कीबोर्ड ख़राब होता है, हम कुछ भी दबाते हैं तो दब कुछ और जाता है, तो वो चीज़ आप एक बार चेक कर लें। फिर भी यदि आपका गलत बता रहा है तो आपको यूजर आईडी डालना है, यूजर में यूजर आईडी डालना है और फॉरगेट password पे क्लिक करना, करना है और इसमें आपका जो भी डिटेल आगे आएगा उसको भर के और आप password अपना रीसेट कर सकते हो। इंटरनेट एक्सप्लोरर में यदि ये मैसेज आ रहा है तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको सिर्फ यस करना है और कुछ नहीं करना है और आगे आप बढ़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये Kiosk ID is not matched with configure terminal, इसका मतलब है कि आप जो आईडी लॉगिन करना चाहते हो वो आपके कंप्यूटर से मैप नहीं है। आपको अपनी आईडी को मैपिंग करवाना पड़ेगा और मैपिंग करवाने के बाद ही वो आईडी लॉगिन होगी और आपकी आईडी जो है वो टर्मिनल हो चुकी है। तो इसको आप अपनी, अ, पीसी से अपनी आईडी को मैच करवा करके और उसको वेरीफाई करवा करके आप उस पीसी के अंदर लॉगिन कर सकते हो। यदि आपने विंडो 7 से विंडो 10 में डाला है तो उस कंडीशन में भी ये आ सकता है, बाकी उस कंडीशन में आता नहीं है, लेकिन बहुत बार इस प्रकार से कुछ नहीं, कह नहीं सकते टेक्निकल सपोर्ट सिस्टम का, तो उस कंडीशन में कई बार आ जाता है। लेकिन ये मोटा मोटी उसी के आएगा जिसने अपना सिस्टम चेंज कर दिया हो, अपना लैपटॉप कंप्यूटर पीसी जो भी है वो चेंज कर दिया हो, तो उसको ये मैसेज दिखाई देगा और उसका solution सिर्फ एडमिन, एडमिन के पास है। एडमिन को उनको ये देना है कि मैंने अपना सिस्टम चेंज कर दिया है, पहले मैं इसमें चला रहा था और मेरी आईडी को मैप करो, तो वहाँ से हो जाएगा। लेकिन मैप करवाने से पहले आपको software इंस्टॉलेशन करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही वो करेंगे। विंडो 7 के अंदर ये आपकी जो RMGB है आराम से चल रही है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। कुछ लोग बोलते हैं विंडो 10 के अंदर ही चलता है, नहीं, मैंने कम से कम 5 कंप्यूटरों के अंदर विंडो 7 के अंदर RMGB को इंस्टॉलेशन कर दिया है। और लेकिन एक ध्यान रखना है, मोर्फो के अंदर डिवाइस रजिस्ट्रेशन फेल आ रहा है, तो इसका solution ज़रूर है मेरे पास। इसके लिए आपको लंबी प्रोसेस करनी पड़ेगी जिसको मैं पूरा वीडियो के अंदर नहीं बता सकता, आपको whatsapp करना पड़ेगा और इसका solution भी हो जाएगा। विंडो 7 में जिसका मोर्फो नहीं चल रहा है उसका solution भी आपको 101% मिल जाएगा और इस error का समाधान 100% गारंटी से किया जाता है। कोई ये बोलता है ना विंडो 7 के अंदर मोर्फो नहीं चलती, उससे आप कितने रुपए की शर्त लगा लेना, मैं विंडो 7 के अंदर चला के दूंगा, ये मेरी गारंटी है। ये मैंने आपको बता दिया कि उसे गाड़ी is not match with terminal, ये आपको मैप करवाना पड़ेगा सिस्टम और उसके बाद चलेगा। तो इस प्रकार से मैंने बहुत काफ़ी कुछ मैंने आपको काफ़ी जानकारी जो है वो दे चुका हूँ। और अभी आपको कोई अन्य कोई error आ रहा है तो मुझे whatsapp करें, उसका solution भी मैं आपको आगे वाले वीडियो के अंदर बता दूंगा। सूचना चलेगी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे कि आम पब्लिक को उससे मदद मिले। और ख़ुद अपने बेस पे software करना चाहते हैं तो उसका software हालांकि मैंने 3 वीडियो पहले बना के डाले हुए हैं, उनको आप देख करके कर सकते हो। Thank you, धन्यवाद।